देखिए यहाँ कितना बढ़िया, कितना टेस्टी नाश्ता बना है। इस तरह बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। नमस्कार दोस्तों, रंजू किचन में आप लोग का स्वागत है। कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जहाँ भी रहिए। यहाँ देखिए आठ घंटा हम एक कटोरी चने की दाल को भिगा दिए थे। आठ घंटा बाद इसको धुल के अच्छे से छान लिए हैं और इसको पीस लिए हैं। आप इस तरह सिलबट पे या मिक्सर में पीस सकते हैं। यहाँ हम स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे और कलर आने भर के इसमें हम हल्दी डालेंगे। एक चम्मच, छोटे चम्मच से हम हल्दी डाल दिए हैं और तीन चार कली लहसुन है जिसको हम ग्रेट कर दिए हैं, उसको डाल देते हैं। दो कटी हुई हरी मिर्च है, उसको हम डाल देते हैं। आप तीखा के अनुसार ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो एक और डाल दीजिए, नहीं दो में परफेक्ट हो जाएगा। यहाँ एक पिंच हम हींग डाल दिए हैं, हींग का भी फ्लेवर देना ज़रूरी है। और यहाँ हम धनिया के पत्ते डाल दिए हैं कटी हुई। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ मसाला मेरा बढ़िया से तैयार हो गया है। अब यहाँ देखिए एक जाली वाला प्लेट है जिसमें हम सरसों के तेल लगा रहे हैं। आप चाहे तो घी लगा सकते हैं, चाहे तो खाने वाला कोई भी तेल लगा सकते हैं इस तरह। इसमें तेल लगाने से क्या होता है कि चिपकता नहीं है नाश्ता जो भी आप इसमें उबालते हैं। तो आज उबला हुआ कुछ हम रेसिपी आप लोग के बीच में शेयर कर रहे हैं। तो इसको देखिए तेल लगा दिए हैं। अभी जो एक चम्मच तेल बचा है इसमें हम एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिए हैं और एक चम्मच जीरा, मरीच और धनिया भुना हुआ है, पीसा हुआ, इसको हम डाल देते हैं। मसाला आपको हरी मिर्च के अचार में बनाए हैं, वही मसाला है। और इसमें एक पिंच हम हल्दी डाल दिए हैं, हल्का सा कलर आने के लिए, हल्दी पहले से पड़ा था। एक छोटे चम्मच से हम काला नमक डाल दिए हैं एक चम्मच। और इसको हम बढ़िया से मिक्स करके साइड रखते हैं। और यहाँ देखिए हम दो कटोरी गेहूँ के आटे को तैयार कर लिए हैं। तो जैसे रोटी बनता है उसी तरह बनेगा। इसमें से आधा आटा मेरा लगेगा, आधा आटा रोटी बनाऊँगी सादा।
थोड़ा सा इसमें सूखा आटा लगा लेना है।
तो इसमें देखिए छोटी लोई रोटी की तरह लेना है और बारीक रोटी की तरह बेलना भी है।
देखिए यहाँ रोटी बेला गई, बहुत मोटी नहीं है, पतली बहुत नहीं है।
ज़्यादा टाइट भी नहीं गूंदना है और ज़्यादा नरम भी नहीं गूंदना है।
रोटी से हल्का सा मोटी जैसे पतली रोटी बनती है।
अब इसको इस तरह हम रोटी के तरह पूरा अच्छे से बेल दिए हैं।
अब इस पर हम लगाएँगे मसाला।
रोटी से थोड़ा बड़ा भी कर सकते हैं, रोटी के बराबर भी कर सकते हैं। तो फिर मेरा रोटी से थोड़ा सा बड़ा मैं बनाती हूँ इसको
इसमें ज़्यादा तेल नहीं है, ज़्यादा मसाला नहीं, हल्का सा इसमें।
कि मुझे इसको बनाना है रोल तो थोड़ा सा बड़ा रहेगा तो अच्छा रहेगा, जल्दी कवर हो जाएगा। अब इसमें हम बनाए हुए मसाले को लगा देते हैं, ऊपर से इसको हम दाल को लेप कर देते हैं अच्छे से पूरे रोटी पे।
और इसमें हम अब इसको लगा देंगे। ये चने की दाल जो पीसा हुआ है।
बढ़िया से दाल को लगा देना है और बहुत टेस्टी, बहुत अच्छा नाश्ता बनके तैयार होगा। पूरा वीडियो आप लोग देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ये दाल, यहाँ देखिए दाल अच्छे से लग गया। अब इसमें हम किशमिश लगा देते हैं इस तरह और रोटी का हम रोल बनाएंगे और इसका स्वाद तीखा, मीठा, खट्टा, नमकीन सब स्वाद आएगा। बहुत टेस्टी, बहुत अच्छा नाश्ता बनके तैयार होगा। जो खाएगा सबको पसंद आएगा।
और जल्दी बन भी जाएगा। आप चाहें तो इसको तेल में फ्राई करके खा सकते हैं, चाहें तो इसको उबला खा सकते हैं। तो हम उबला बनाने के लिए इसको बनाए हैं कि जैसे बच्चों का पसंद हुआ है कि कमेंट आया है, आप उबला कुछ नाश्ता बनाइए जिसको बिना तेल मसाला के। अब यहाँ देखिए, पहले से हम पानी गर्म करने के लिए रखे थे, उसी भाप पे इसको 20 मिनट तक पकाएँगे और इसको ढक देते हैं 20 मिनट पकेगा, फिर आगे के प्रोसेस आप देखिए। अब यहाँ देखिए 20 मिनट के बाद परफेक्ट नाश्ता तैयार हो गया है और इसमें चमक आ गई है। चमक से पता चल जा रहा है कि साइन आ गया है। और अब इसको ठंडा होने के बाद हम निकाल लेंगे और छोटे छोटे पीस में काट लेंगे इस तरह। अब इसको आप पुदीना के चटनी से खाइए, धनिया के चटनी से खाइए, रायता से खाइए, चाहे चाय के साथ खाइए और चाहे टमाटो सॉस के साथ खाइए। अगर फ्राई खाना है आपको तो आप इस तरह तेल हल्का खाना है तो इस तरह हल्का सा एक चम्मच तेल डालिए। गरम पैन पे इसको दोनों तरफ़ अच्छे से उलट पलट के फ्राई कर लीजिए। अगर इससे ज़्यादा करंची खाना है आपको तो आप कढ़ाई में तेल डाल के उसमें फ्राई कर लीजिए, जैसे पकौड़ी तलते हैं, जैसे पूड़ी तलते हैं तो और करंची आ जाएगा। और नहीं तेल खाना है तो उबला हुआ खाइए। मैं तीनों ऑप्शन आपके सामने रख दी हूँ। अब जैसे भी आपके पसंद है उस तरह आप खाइए, क्योंकि हर लोगों का हर अलग अलग पसंद होता है। तो देखिए कितना टेस्टी, कितना अच्छा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए। यहाँ देखिए एक तरफ़ बॉयल है, एक तरफ़ फ्राई है। और वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट कीजिए। अगले वीडियो मिलती हूँ। धन्यवाद।